कारबाइड आखिर क्या है? दोस्तों यह है एक केमिकल है और यदि इसे पानी में मिलाएंगे तो इसमें से उश्मा यानी हीड निकलती है तो अगर किसी केले के गुच्छे को इस केमिकल यूग पानी में डुबाया जाए तो यह है उश्मा केलो में उतरती है और केले पूरी तरह से पक जाते हैं दोश्तों यह chemical कई देशों में बैन भी है लेकिन भारत में यह chemical अभी भी गयरकानूनी तरीके से इस्तिमाल किया जाता है और इस प्रक्रिया को उपयोग करने वाले व्यापारी इतने होश्यार नहीं होते हैं उन्हें पता हो कि इस chemical का प्रयोग किस मातरा में किया जाए इसलिए वह अधिक मातरा में इसका प्रयोग करते हैं और केलो में यह खतरना chemical प्रवेश कर जाते हैं और फिर इन ही फलों का हम सेवन करते हैं जिससे हमारे digestion system में खराबी आती है आँखों में जलन, छाती में तकलीफ, पेट दर्द, गले में जलन, अलसर और ट्यूमर जैसी बिमारिया हो सकती हैं इसलिए दोस्तों कारबाइड यूप केलों की पहचान होना बेहद जरूरी है यदि केले को प्राकरतिक तरीकी से पकाया है तो उसका डंठल यानि ऊपरी हिस्सा काला पड़ जाता है और केले का रंग अधिक पिला हो जाता है साथिसाथ केले पर थोड़े-बहुत काले धब्बे भी रहते हैं परंतु यदि केले को कार्बाइड का इस्तेमाल करके पकाया गया है तो उसका डेंठल हरा होगा और केले का रंग लेमन येलो यानि नीमू के रंग सा पीला होगा इतना ही नहीं ऐसे केलो में कोई दार धब्बे नहीं होते हैं जिसी है हमें दिखने में अच्छे लगते हैं और हम इन्हें खरीद लेते हैं तो दोस्तों अब आप जान चुके होंगे कि दोनों तरह केलों में क्या अंतर होता है इसलिए केला खरीदते समय साफधानी जरूर बरते अब बारी है स्पेशल टिप की दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप क्यामिकल द्वारा पकाए गए फलों और सबजियों के दुश प्रभाव से बच सके तो जब भी आप फल खरीदें उन्हें खाने से पहले 2-3 मिनट के लिए चलते हुए पानी यानि रणिंग वार्टर में दो चम्मत सिर्का डाल कर अच्छी तरह से रगड़ लीजिए दोस्तों ऐसा करने से फलों और सबजियों में से क्यामिकल निकल जाते हैं और अब आप इनका सेवन कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें कमेंट करके बदाए कि आपको इवीडियो कैसी लगी अपने चाहने वालों में इस वीडियो को शेर करें और साथी साथ अमारे चैनल हिंदी हेल्ट टिप्स को सब्सक्राइब कर लें आज की वीडियो वज़ित नहीं दोस्तों धन्यवाद